अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं समीउल्लाह खान। का चैप्टर नंबर थर्ड हम पढ़ने जा रहे हैं और इस चैप्टर नंबर थर्ड में हम पढ़ेंगे Kondiba a hero. Just start this chapter. Start करते हैं चैप्टर। चैप्टर नंबर थ्री है कॉन्डिबा, हम इसका नेम है कॉन्डिबा अ हीरो। तो देखते हैं ये चैप्टर, इसका बैकग्राउंड क्या है, किस चीज़ के बारे में लिखी गई है। ये चैप्टर है I am sure you will agree that we all face difficulties and problems. I am sure, मुझे पक्का यकीन है कि हम सभी इस बात से आप एग्री करते हैं, राज़ी हैं, राज़ी होते हैं इस बात से कि हम सभी को मसाइल से यानी डिफ़िकल्टीज को झेलना होता है और डिफ़िकल्टीज होती है, प्रॉब्लम्स होती हैं, उनका सामना करना होता है हम सभी को। How do you deal with them, तो इन मसाकिल से आप कैसे निपटते हैं, डील विद कैसे निपटते हैं इन मसाकिल से, तो कैसे निपटते हैं इन मशाकिल से। डू यू फील डिफीटेड, क्या आप अपने आप को हारा हुआ महसूस करते हैं, फ्रस्ट्रेटेड, या अपने आप को आप हताश महसूस कर सकते हैं, करते हैं, तो क्या महसूस करते हैं, हताश झल्लाया हुआ महसूस करते हैं। और you consider various possibilities and try to find solution, या आप मुतअद्दिद पॉसिबिलिटीज यानी इम्कानात ढूंढते हैं, मुतअद्दिद इम्कानात ढूंढते हैं आप, जिससे कि आप उन मसाकिल को हल कर सकें। मुतअद्दिद इम्कानात ढूंढते हैं and try to find solution, और उन मसाकिल को हल कर सकें। देयर आर सम पीपल, कुछ लोग ऐसे हैं, who in spite of their own difficulties, in spite of का मतलब होता है के बावजूद, के बावजूद, जो अपने परेशानियों के बावजूद are able to understand others problem, दूसरों की समस्याओं को, उनके मशाकिल को समझते हैं, and are ready to help them, और उनकी मदद करने के लिए तैयार होते हैं। तो ऐसे ही कहानी है, such people are real heroes, ऐसे लोगों को हम रियल हीरो कहते हैं, यानी वही हमारे हकीकी तौर पर वही हमारे हीरो होते हैं, वही हमारे नायक होते हैं, वही हमारे एक उसवा होते हैं, नमूना होते हैं। ठीक है, तो ऐसी ही कहानी है एक नाबीना शख्स की, एक अंधे शख्स की कहानी है कि जो खुद अंधा है, एक खुद वो खुद डिसेबल्ड है, आप देख रहे हैं कि वो माजूर है, खुद नाबीना है, माजूर है, लेकिन फिर भी उसने एक शख्स की जान बचाई, अपनी जान को जोखिम में डाल करके उसने एक शख्स की जान बचाई। तो देखते हैं कि वो नाबीना शख्स कैसे वो एक हीरो बनता है, लोगों के सामने वो एक हीरो बन करके आता है और उस बच्चे की, उस शख्स की जान बचाता है। तो चलिए देखते हैं, हम मेन कहानी पर चलेंगे। मेन स्टोरी हमारी स्टार्ट हो रही है यहां से।
देख लेते हैं। Let us read the story of Kondiba. चलिए हम कौंडिबा की कहानी पढ़ते हैं। Who is visually challenged, जो कि विजुअली चैलेंज्ड है। विजुअली का मतलब होता है, विजुअली चैलेंज का मतलब होता है नाबीना, जो देख नहीं पाते हैं, नाबीना, विजुअली चैलेंज्ड कहा जाता है। बहुत ही अच्छा वर्ड है विजुअली चैलेंज, यानी जो आंखों से देख नहीं पाते हैं। जो विजुअली चैलेंज्ड है, let us find out what he does. चलो पता लगाते हैं, आइए हम देखते हैं, पता लगाते हैं कि वो क्या करते हैं। That makes him a hero, जो चीज उन्हें हीरो बना देती है। वो ऐसा क्या काम करते हैं जिस वजह से वो हीरो बन जाते हैं। And helps him to become economically independent, और उस, उस वजह से वो इक्तिसादी तौर पर, इक्तिसादी तौर पर आज़ाद हो जाते हैं। यानी जब हम किसी को सुनते हैं कि कोई नाबीना है, कोई माजूर है, तो हम क्या सोचते हैं कि वो भीख मांग रहे होंगे, भीख मांगते होंगे, वो दूसरों पर डिपेंड होते होंगे, यानी भीख मांग करके, भीख मांग करके अपने, अपना गुजर बसर करते हैं। यही हमारे दिमाग में आता है। कोई, कोई भी माजूर हो, चाहे हाथ से, हाथ की प्रो-, समस्या हो, कोई पैर की हो, आंखों की हो, जिसमें में कुछ भी हो, अगर डिफरेंटली एबल्ड हैं, कोई भी डिफरेंटली एबल्ड है, तो हमारे दिमाग में इमेजिन हम यही करते हैं कि उनका भीख मांगना उनका पेशा होगा, ठीक है, वो भीख मांग करके अपनी जिंदगी गुजार रहे होंगे। लेकिन यहां पर बात हो रही है कि ये कैसे एक हीरो बन जाते हैं और इक्तिसादी तौर पर इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, यानी किसी पर मुनहसिर नहीं होते हैं, इक्तिसादी तौर पर गैर मुनहसिर हो जाते हैं, यानी किसी पर ये मुनहसिर नहीं होते हैं। तो ये कैसे, कैसे बनते हैं, चलिए हम इस स्टोरी को पढ़ते हैं, इस चैप्टर को पढ़ते हैं और हमें फिर स्टोरी समझ में आएगी, क्या कहानी है, क्या स्टोरी है इसके पीछे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Kondiba Gaikwad hated begging. Kondiba Gaikwad hated, नफरत करते थे, नफरत करना, नफरत करते थे बेगिंग यानी भीख मांगने से। तो नफरत करते थे भीख मांगने से। But the famine in Maharashtra in 1972, famine का मतलब होता है कहत साली। But the famine in Maharashtra 1972, 1972 से 73 में आई हुई जो कहत साली थी, हैड ड्रिवन हिम, उस चीज ने उन्हें driven him from his home in Aurangabad, उस चीज ने उन्हें उनके घर औरंगाबाद से निकाल, निकाल भेजा, महारा, मुंबई भेजा, निकाल मुंबई भेजा, इन सर्च ऑफ ब्रेड, रोटी की तलाश में, यानी रोजी रोटी की तलाश में महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में 1972 से तिहत्तर, महा-, उन्नीस सौ बहत्तर से तिहत्तर के बीच में एक कहतसाली आई। तो वो औरंगाबाद अपने गांव में रहते थे। उस कहतसाली की वजह से खाने पीने के लिए कुछ नहीं बाकी बचा। कहतसाली की वजह से उन्होंने मुंबई का रास्ता लिया।
ठीक है, मुंबई रोजी रोटी के तलाश में आ गए। एट फ़र्स्ट शुरुआत में एट फ़र्स्ट का मतलब होता है शुरू शुरू में। शुरू शुरू में he had tried selling brooms उन्होंने कोशिश किया था ब्रूम्स को बेचना। ब्रूम्स का मतलब झाड़ू बेचना उन्होंने कोशिश किया। ब्रूम्स का मतलब होता है झाड़ू। उन्होंने झाड़ू बेचना शुरू किया। अनफॉर्चुनेटली लेकिन बदकिस्मती से he had little luck selling his goods उनके सामान यानी बहुत ही कम बिकते थे। यानी खुशकिस्मती नहीं हुई कि ज़्यादा बिके तो बड़ी बदकिस्मती की बात है कि उनका लक इसमें काम नहीं आया, उनका लक साथ नहीं दिया, यानी उनके सामान कम बिकते थे। ही सून जल्द ही learn he soon learn that Mumbai is generous to beggars जल्द ही उन्हें इस बात का पता चल रहा कि मुंबई जो शहर है, वो रहम दिल है, वो फैयाज है। मुंबई शहर फैयाज है किसके लिए? भिखारियों के लिए। यानी मुंबई शहर में भिखारियों को ज़्यादा भीख मिलती है, एक फैयाज शहर है। मुंबई एक फैयाज शहर है, लोगों को भीख ज़्यादा मिलती है। स्पेशली ब्लाइंड बेगर्स और खास तौर पर जो ब्लाइंड बेगर्स होते हैं, जो नाबीना भिखारी होते हैं, उनको भीख ज़्यादा मिलती है। And 25 year old Kondiba और 25 साल के कॉन्डिबा वॉज़ ब्लाइंड चूँकि अंधे थे ही हैड बिकम ब्लाइंड वो अंधे हो गए थे विद स्मॉल पॉक्स चेचक की वजह से। स्मॉल पॉक्स कहते हैं चेचक। तो चेचक की वजह से वो अंधे हो गए थे at the age of eight यानी आठ साल की उम्र में चेचक की वजह से अंधे हो गए थे। It was a cloudy day ये एक बदली वाला दिन था इन गोलीबार। तो गोलीबार एक प्लेस का नाम है, जगह का नाम है तो गोलीबार में ये क्लाउडी डे था, यानी बदली वाला दिन था। बदली वाला आप कह सकते हैं, बदली बदली वाला दिन था। The large slum colony, यानी वो बड़ा सा सलम सलम का मतलब क्या होता है? झुग्गी झोपड़ी। सलम कॉलोनी वो झुग्गी, वो उतना, वो बड़ा वसीवारी झुग्गी झोपड़ी वाला इलाका कॉलोनी इन घाटकोपर घाटकोपर में नॉर्थ ईस्ट ऑफ़ मुंबई, जो कि मुंबई के नॉर्थ ईस्ट में यानी शिमाली पूरब में पड़ता है। Kondiba lived there Kondiba lived here Kondiba यहाँ रहते थे with Tukaram and Tukaram wife Tukaram और तुकाराम की बीवी के साथ में कौंडिबा यहाँ रहते थे। कहाँ पर रहते थे? गोलीबार, जो कि एक लार्ज बड़ा सा सलम कॉलोनी है, यानी झुग्गी झोपड़ी वाली कॉलोनी है, झुग्गी झोपड़ी वाला इलाका है। कहाँ पर है? मुंबई के नॉर्थ ईस्ट में, यानी मुंबई के नॉर्थ ईस्ट में, शिमाली पूरब में है।
यलान बाई तो इनकी तुकाराम की वाइफ क्या नाम है इनका? यलान बाई के साथ में तुकाराम और तुकाराम की बीवी यलान बाई के साथ में रहते थे। It was the end of the monsoon और ये मानसून का इख्तिताम हो चुका था। मानसून मतलब बारिश का मौसम खत्म हो चुका था। तो बारिश का मौसम खत्म हो चुका था। In the middle of an open area एक खुले हुए एरिया के बीचों बीच में इन द कॉलोनी कॉलोनी में, उस इलाके में देयर वॉज़ अ वेल एक कुआँ था। एक ओपन एरिया था, यानी एक मैदान था। तो उस मैदान में एरिया में एक कॉलोनी एक वेल बनाया गया था, कुआँ बनाया गया था। It was full of blackish green water और ये कुआँ इसमें ब्लैकिश ब्लैकिश का मतलब काला सा काला सा मतलब काला काला ग्रीन वाटर काला और ग्रीन यानी काला और हरा मिला करके पानी था। पानी कैसा था? उसका कलर कैसा था? काला और हरा मिला करके, यानी कुछ काला और हरा सा पानी का कलर था। Nothing could be seen more than a few centimetres यानी कुछ भी देखा नहीं जा सकता था। A few centimetres below the surface यानी पानी की सतह के कुछ सेंटीमीटर के नीचे के अलावा और और ज़्यादा दूर तक कुछ नहीं दिखाई देता था। यानी बिल्कुल ही सतह पर वही बस काला हरा सा पानी दिख रहा था, उसके कुछ सेंटीमीटर तक हल्का सा कुछ दिखाई दे रहा था पानी, बाकी और नीचे बिल्कुल भी नहीं दिखा रहा है तो बिल्कुल काला हरा हरा बिल्कुल मतलब गंदा पानी आप कह सकते हैं, यानी बहुत साफ़ सुथरा पानी नहीं था। तो ये तालाब की हालत बताई गई है कि किस तरह से हालत थी तालाब की। तो हमने पढ़ा कोंडिबा की स्टोरी कि कैसे एक अंधा आदमी एक हीरो बना। तो ये कहानी हमने पढ़ी, हमने टेक्स्ट को अंडरस्टैंड किया। तो आज के लिए बस इतना ही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।